नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो लेक्चर में हम देखेंगे ICT information and communication technologies का गवर्नमेंट किस तरीके से उपयोग कर सकती है ताकि वे अपने पॉलिसीज़, अपने स्कीम्स, अपने इनिशिएटिव्स और पब्लिक वेलफेयर स्कीम्स को लोगों तक पहुँचा सके। ऐप्स के द्वारा, मोबाइल वेबसाइट और इंटरनेट पोर्टल्स के द्वारा, सोशल मीडिया के द्वारा। तो उन सभी का हम आने वाले वीडियो सीरीज़ में एनालिसिस करेंगे। तो आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं मानस मोबाइल ऐप के बारे में, जिसे भारत सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया था। मानस का फुल फॉर्म है mental health and normalcy augmentation system. तो ये एक ऐप है जो प्रमोट करता है मेंटल मेंटल वेलनेस हर एक एज ग्रुप में। इसे मानस को एक नेशनल प्रोग्राम का रूप दिया गया है। नेशनल प्रोग्राम किसके द्वारा? Prime minister's science technology and innovation advisory council P M S T I A C के द्वारा। तो ये फैसिलिटेट करता है प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र ऑफिस को कि ये एसेस कर सके जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड डेटा है और भारत में इसका क्या करंट स्टेटस है, क्या इसके चैलेंजेस है और फिर हमें क्या सुधार लाने की ज़रूरत है, क्या हमारे पास आइडियाज़ है। इन सभी को principal scientific adviser P M S T I C के द्वारा एडवाइस करता है किसे? प्राइम मिनिस्टर को। अब जानते हैं क्या है ये MANAS App? तो ये एक ऐप है जिसका, जिसे लॉन्च किया गया था ताकि भारत के नागरिकों के मेंटल वेलबींग तथा उनके मेंटल मेंटली उन्हें फिट बनाया जा सके, उन्हें मेंटल इलनेस से रिलेटेड कोई बीमारीज है तो उस बारे में उनकी काउंसलिंग करे। तो ये आ, सरकार के द्वारा पहले भी बहुत से अन्य प्रयास किए गए और अन्य अन्य बहुत से विभिन्न मिनिस्ट्रीज होती है, सबकी कुछ ना कुछ अलग स्कीम्स रहती है, तो उन्हें ज़रूरत होती है इंटीग्रेट करने की। तो ये काम करता है MANAS App. तो एक साइंटिफिकली वैलिडेटेड टूल है और ये भारत में स्वदेशी रूप से बनाया गया है। तो अगर हम इस ऐप को डाउनलोड करेंगे और उसका उपयोग करेंगे तो इसका इंटरफेरेंस कैसा होगा? गेम की तरह। जैसे हम कोई मोबाइल में गेम खेलते हैं तो उसका इंटरफेरेंस कैसा होता है, तो उसी प्रकार का इसका भी इंटरफेरेंस होगा। फिर इस ऐप को बनाने में उसमें जो बहुत से बहुत से इसमें पोर्टल्स रहते हैं, इम्पोर्टेंट पॉइंट्स उन सभी को बनाने में के लिए बहुत ही ज़्यादा रिसर्च किया गया है। तो इसमें हम क्या क्या ऐड किए क्या क्या ऐड किया है गवर्नमेंट ने? लाइफ स्किल्स और साथ ही साथ जो को साइकोलॉजिकल प्रोसेस होते हैं, फिर यूनिवर्सल एसेसिबिलिटी फिर एज अप्रोप्रिएट मेथड ताकि जो लोग इसको यूज़ कर सकते, करते हैं, उनकी एक पॉजिटिव साइकोलॉजी बिल्ड हो और उनके वेलनेस पर फोकस किया जा सके। फिर आ, MANAS App को लॉन्च किन के द्वारा किया गया है? National Institute of Mental Health and Neurosciences NIMHANS Bengaluru. फिर Armed Forces Medical College A M F C Pune. Centre for Development of Advanced Computing C D S C Bengaluru. अब जानते हैं इसके, इनका लाभ किसे हुआ? तो भारत के नागरिकों के हर एक एज ग्रुप, किसी भी आयु वर्ग के व्यक्ति को इसका उपयोग किया जाएगा। लेकिन हाल ही में जो मतलब जब लॉन्च किया गया तो शुरू में इसका जो मेन फोकस होगा वो किन के ऊपर होगा? यूथ के ऊपर। जो पंद्रह साल से पैंतीस साल की जो एज ग्रुप रहती है वो एक यूथ एज ग्रुप रहती है। यहाँ पर लोग, ये ये एक लर्निंग पीरियड होता है। इस वक्त लोग कॉलेज में होते हैं, फिर कॉलेज के बाद वो एज अ फ्रेशर जॉब कर रहे होते हैं। फिर इन्हीं यूथ के द्वारा नए नए स्टार्टअप्स बनाए जाते हैं नए नए आइडियाज़ होते हैं। तो ये एक बहुत ही एनर्जेटिक एज ग्रुप होता है और इन्हें एक, एक सही दिशा देने की ज़रूरत होती है। तो इसे इसी के मद्देनज़र इसका शुरुआती ये फोकस था कि इन पंद्रह साल से पैंतीस साल के आयु वर्ग को ज़्यादा ध्यान दे सके। फिर इस ऐप का एक एम है कि एक ऐसा समाज बनाए जो कि हेल्दी हो, स्वस्थ हो और वो खुश हो, संपन्न हो। अभी ये जो ऐप है ये आत्मनिर्भर भारत और स्वस्थ भारत के जो स्कीम्स लाई गई थी उन्हें इम्प्लीमेंट करता है। MANAS App का मोटो है उत्तम मन सक्षम जन। अब जानते हैं भारत में इस वक्त क्या दशा है मेंटल हेल्थ की। तो लगभग 13.7 परसेंट भारत की आबादी मेंटल इलनेस से ग्रसित है, यह कहता है नेशनल मेंटल हेल्थ सर्वे 2016। जबकि ग्लोबली लगभग 28 प्रतिशत लोग मतलब ग्लोबली जितने सुसाइड होते हैं उसके पूरे लगभग 28 परसेंट लोग भारत में सुसाइड करते हैं।
तो भारत में 49 परसेंट लोगों के पास मेंटल हेल्थ फैसिलिटी मौजूद है उनके 20 किलोमीटर के रेडियस में, जबकि छब्बीस परसेंट लोग भारत में ऐसे जिनके आसपास लगभग 50 किलोमीटर तक कोई मेंटल हेल्थ फैसिलिटी मौजूद नहीं है। फिर 59 परसेंट लोगों के पास डी एडिक्शन सर्विस भी नहीं है उनके आसपास के एरिया में। तो लगभग 57 परसेंट लोग इसको इस बारे में जागरूकता ही नहीं है कि मेंटल इलनेस क्या होता है और इसका क्या समाधान है। और सुसाइड भी एक गंभीर मेंटल प्रॉब्लम है। जब लोग बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हो जाते हैं या फिर किसी ऐसे प्रॉब्लम से ग्रसित होते हैं तो वो भी एक प्रकार का मेंटल प्रॉब्लम है। लेकिन भारत में 28 प्रतिशत लोग ये मानते हैं कि सुसाइड कोई मेंटल इलनेस नहीं है। हालाँकि सुसाइड में कुछ अन्य कारण भी हो सकते हैं जो मेंटल इलनेस से रिलेटेड ना हो। और फिर भारत में अट्ठा सॉरी अस्सी परसेंट लोगों के पास हेल्थ इंश्योरेंस में मेंटल हेल्थ केयर का इंश्योरेंस नहीं होता। भारत में लैंसेट साइकेट्री के द्वारा एक रिपोर्ट पब्लिश किया गया था फरवरी 2020 में, जो कि ये दर्शाता है लगभग भारत में one ninety seven point three million अर्थात 19 करोड़ 73 लाख पीपल लोग मेंटल डिसऑर्डर से जूझ रहे हैं। फिर जो मेंटल इलनेस होती है उसमें जो टॉप मेंटल डिसऑर्डर है भारत में वो है डिप्रेसिव डिसऑर्डर और दूसरा है एंजाइटी डिसऑर्डर। अब जानते हैं हम कि गवर्नमेंट के द्वारा अन्य क्या प्रयास किए गए हैं ताकि मेंटल हेल्थ को इम्प्रूव किया जा सके। तो 2017 में बनाया गया था national sorry mental health care act. इसे इम्प्लीमेंट या फिर ये फोर्स में कब आया? 2018 में। तो इससे, इस ऐप को लाने का एक मूल्य मकसद था कि जो United Nations Convention on Right of PWD U N C R P W D इसकी जो नीड है, उनके जो पैरामीटर्स है, उन्हें मैच करना। फिर आया किरण पोर्टल, जिसे लॉन्च किया गया ministry of social justice and empowerment के द्वारा। तो एक twenty four by seven health care है, हेल्पलाइन है और ये टोल फ्री है। तो ये लोगों को सपोर्ट करता है जब वे जूझ रहे हो एनसाइटी से, स्ट्रेस से, डिप्रेशन, सुसाइडल थॉट्स और अन्य मेंटल कंसर्न से। फिर देखते हैं मनोदर्पण इनिशिएटिव क्या है। इसे लॉन्च किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत। तो ये लोगों को प्रोवाइड करता है साइको सोशल सपोर्ट सभी विद्यार्थियों को, उनके परिवार के सदस्यों को तथा शिक्षकों को, ताकि उन्हें मेंटल काउंसलिंग की जा सके कोविड नाइन्टीन के द्वारा के वक्त में। फिर हमने देखा था कि ये MANAS App को बनाने वाली बनाने वाली तीन संस्थाओं में एक थी NIMHANS, national institute for mental health and neuro neurological science. तो उसके द्वारा एक अन्य ऐप भी बनाया गया, वह है निमहंस राह ऐप, जो बेसिकली एक डाटा सोर्स है। यह आपको मेंटल हेल्थ सेंटर्स और प्रोफेशनल इंस्टीट्यूशंस से रिलेटेड सारे आंकड़े इस ऐप में मौजूद होंगे। फिर आगे देखते क्या उपाय है। तो जो ये ऐप है, ये इसका एक मकसद तो बहुत ही अच्छा है कि जो भारत के नागरिक हैं उनकी मेंटल, उनकी मानसिक स्थिति को बेहतर बनाए और ये एक सिक्योर डिजिटल प्लेटफॉर्म हो जो वक्त के ज़रूरत को पूरा करे। लेकिन साथ ही साथ हमें ज़रूरत है कि इस ऐप को जो भारत की सरकार की अन्य स्कीम्स है उनसे भी इसका इंटीग्रेशन किया जा सके, ताकि इस MANAS App का जो सच में या फिर जो गंभीर रूप से पीड़ित है मेंटल हेल्थ से या फिर जिन्हें ज़रूरत है उन्हें ये सुविधा प्रदान हो सके। तो जैसे नेशनल हेल्थ मिशन, फिर पोषण अभियान, ई संजीवनी संजीवनी और अन्य जितने भी ऐप्स हैं उनका इनके साथ इंटीग्रेशन हो। फिर इस ऐप को कैसे होनी चाहिए, मल्टीलिंगुअल जो क्षेत्रीय लैंग्वेज है उसमें भी इस ऐप को अवेलेबल कराना चाहिए।
क्योंकि बहुत से जो दूर दराज के क्षेत्र है, उन्हें हिंदी नहीं आती, ना ही उन्हें स्टेट लैंग्वेज आती है और ना ही इंग्लिश आती है। लेकिन फिर भी वे वे भी मेंटल इलनेस से रिलेटेड गंभीर मानसिक बीमारियों से ग्रसित रहते हैं। लेकिन उन्हें भी ज़रूरत है कि उनकी काउंसलिंग की जाए। लेकिन उन तक अगर हमें संदेश पहुंचाना है तो उन्हें क्षेत्रीय भाषाओं में संदेश पहुंचाना होगा। फिर भारत में सिर्फ़ साइकोलॉजिस्ट और साइकेट्रिस्ट के की संख्या बढ़ाने से तथा ऐप को लॉन्च कर देने से ही स्थिति में परिवर्तन नहीं आएगा। क्योंकि स्टिग्मा और अवेयरनेस दो अन्य, दो अलग अलग चीज़ होती है। अवेयरनेस होता है जागरूकता और दूसरा होता है स्टिग्मा मतलब कि लोग जान के भी कि उन्हें मेंटल इलनेस है, वो इसे पब्लिकली या फिर इस बारे में छुपा के रखते हैं अपने में। इसका ये कारण होता है कि उन्हें लगता है कि समाज उनके बारे में गलत सोचेगा तो एक उनमें शर्म की भावना होती है, तो उसे बोला जाएगा स्टिग्मा। और दूसरी बात है कि अवेयरनेस, लोगों में अवेयरनेस की कमी है। तो ज़रूरत है कि स्टिग्मा और अवेयरनेस दोनों के प्रति आम लोगों का जो, आम लोगों की जो धारणाएँ हैं, उसे एक सही रूप दिया जाए। ताकि ताकि इससे क्या होगा कि देश में जो मेंटल हेल्थ से रिलेटेड बर्डन है और इसके अलावा मेंटल हेल्थ के कारण देश में जितने आर्थिक नुकसान होता है, उसे काउंटर किया जा सके। तो आज के ऐप में इतना ही। ये था MANAS App. धन्यवाद।